मध्य प्रदेश में दो चड़नों में नौ लोग सभा सीटों पर हुए चुनाओं के बाद वोट प्रतीशत बढ़ाने को लेकर निर्वाचन आयोग के अलावा राजनितिक दलों ने जोर लगा दिया है आयोग जहां जागरुकता अभियान के अलावा अन्य कई तरह की कवायत कर रहा है वही राजनितिक दलों ने भी अब इसको लेकर पहल शुरू कर दी है प्रदेश निर्वाचन आयोग सभी बूतों पर आवश्यक सुविरा और मदाताओं को बूतों तक लाने की मुहीम में जुटा हुआ है पहले और दूसरे चड़नों में मदान को लेकर खास उत्साह नहीं दिखा निर्वाचन आयोग ने आज ब्रेस कॉंफरेंस में मदाताओं के लिए लखी ड्रॉग के जरिये इनाम की गोशना भी की है उसका प्रियोग करें और किस तरीके से उसके माध्यम से जो हमारा लोकतंत्र का महापर्व है उसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करें इस उद्देशे से आप लोगों से परिचर्चा हमने करने का ये प्रयास किया है और आज चार तारीक हो गई है तो अब हमारे पास पांच और छे दो दिन है और साथ तारीक को हम सब लोगों को लोगतंतर के महा बियान में भागीदारी निभानी है तो हम सबसे पहला ये आप सब लोगों से आगरे करते हैं और आप से चाहते हैं कि आप सभी लोग इस बात को अगले दो दिनों में पाँच और छे में और साथ तारीक को भी थोड़ा सा प्रेरिद करेंगे आप अपने इस तरह से अपने इलेक्ट्रानिक मीडिया के साथ ये अलग अलग तरीके के कारिक्रम कर सकते हैं जैसा भी आपको ठीक लगता है और निउस पेपर में भी कोई काउंडाउन चला सकते हैं कोई अच्छा प्रेड़ा प्रत बात कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात रहेगी ये तो हमारी आप से अपेच्छा है क्रियेटिविटी के मामले में हमसे ज़्यादा आपके पास क्रियेटिविटी है हमसे ज़्यादा अच्छे तरीके से आप कारिक्रम करते हैं इसलिए उस पे मुझे कुछ नहीं कहना है कि फाल इतनी निवेदन करना है दूसरी चीज़ हम चाहते हैं कि कि जो कुछ हम कर रहे हैं थोड़ा बहुत वो अगर आप लोग थोड़ा उसको बढ़ाएंगे लोगों तक ले जाएंगे तो हो सकता है लोगों में थोड़ा सा उसके लिए भी अच्छी बाहुना